दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS Education News में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक और नई भर्ती अपडेट की। तो दोस्तों नई भर्ती जो है चिकित्सा विभाग में निकल चुकी है और इसके जो फॉर्म हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों ये प्रतिशत बेस की वैकेंसी है, यानी कि इसमें परीक्षा नहीं होगी, पहली बात ये है। और ये दोस्तों जो वैकेंसी निकल रही है सी एच ओ की है, यानी कि community health officer C H O का ये भर्ती है और चार हज़ार से ज़्यादा इसमें पद शामिल हैं। आइए दोस्तों जान लेते हैं पूरी अपडेट। सबसे पहले मैं बता दूं दोस्तों, ये जो वैकेंसी है ये राज्य स्वास्थ्य समिति यानी कि बिहार स्टेट से ये वैकेंसी निकल रही है सी एच ओ की। ठीक है दोस्तों, अब इसमें क्या है कि एडवर्टीजमेंट जीरो दो दो हज़ार बाईस, सबसे पहले मैं आप लोगों को शॉर्ट एडवर्टीजमेंट दिखा देता हूँ, उसके बाद आपको डिटेल में समझाते हैं कि इसमें क्या कुछ क्वालिफिकेशंस मांगी गई हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए एडवर्टीजमेंट नंबर जीरो दो ओब्लिक दो हज़ार बाईस, application invited for the post of recruitment of community health officer on contractual basis. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर एच डब्ल्यू सी जो हैं देश भर में उनके लिए निकाली गई है। और इसमें देखिए टोटल चार हज़ार पचास पोस्ट हैं, चार हज़ार पचास पोस्ट हैं। तो इसमें क्या है, पच्चीस हज़ार रुपये तो सैलरी मिलेगी और पंद्रह हज़ार रुपये इंसेंटिव होगा आप लोगों का, तो चालीस हज़ार रुपये पर मंथ यहाँ पर आप लोगों को मिलेंगे। आप देखिए यहाँ पर चार हज़ार वैकेंसी में आप लोग इसका कैलकुलेशन देख लीजिए, जनरल को कितनी मिल रही है वो कैटेगरी वाइज आप लोगों के सामने मेंशन किया गया है। एज यहाँ पर देखिए यू आर और ई डब्ल्यू एस यानी कि जनरल और ई डब्ल्यू एस के लिए बयालीस वर्ष, B C M B C male female के लिए पैंतालीस वर्ष, U R male female E W S के लिए पैंतालीस वर्ष, फीमेल के लिए है दोस्तों यह, ठीक है, एफ का मतलब फीमेल यहाँ पे मेंशन किया गया है। एस सी एस टी के लिए जो मेल और फीमेल है उनके लिए सैंतालीस वर्ष है। मिनिमम एज शुड बी इक्कीस ईयर्स, तो ट्वेंटी वन ईयर्स होनी चाहिए, मिनिमम जो एज है वो इक्कीस वर्ष होनी चाहिए। और यहाँ पर देखिए यहाँ पर ten years relaxation age will be admissible to divine body applicant, ठीक है, इनके लिए दस साल का छूट भी दिया गया है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, qualification BSc nursing, post BSc nursing with integrated curriculum of certificate course in community health, CCH certificate चाहिए बीएससी नर्सिंग या पीएस पोस्ट बीएससी नर्सिंग के साथ, और जीएनएम के साथ भी यहाँ पर सीसीएच अनिवार्य है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यानी कि जीएनएम बीएससी वाले अप्लाई तो कर सकते हैं, लेकिन सीसीएच ऑलरेडी होना चाहिए आप लोगों के पास। यहाँ पर देखिए दोस्तों, और ये आप लोगों का है ऑनलाइन आप लोगों को एप्लीकेशन भरने, ऑनलाइन एप्लीकेशन ग्यारह फरवरी से और तीन मार्च तक भरे जाएंगे। ठीक है, एप्लीकेशन जो फीस है पाँच सौ रुपये होगी, वो किस किस के लिए होगी, general, M B C, M B C और ई डब्ल्यू एस के लिए। और ढाई सौ रुपये जो है दोस्तों वो होगा S C S T of Bihar domicile and female divine body candidate, इनके लिए दो सौ पचास रुपये यहाँ पर फीस होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं। इसमें क्या है, आप लोगों को Candidate shall successfully serve district health society. और इसमें जो है दोस्तों ये यहाँ पर दिया गया है बॉन्ड भी डेढ़ लाख रुपए का है इसमें, ठीक है। अगर आप छोड़ते हैं इसे, इसे अट्ठारह मंथ के बाद, ठीक है, अट्ठारह सॉरी अट्ठारह मंथ से पहले छोड़ते हैं तो डेढ़ लाख रुपए का बॉन्ड यहाँ पर आप लोगों को पे करना होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बॉन्ड की राशि काफ़ी कम कर दी गई है, डेढ़ लाख रुपए अगर अट्ठारह मंथ्स से पहले अगर आप लोग इसको छोड़ देते हैं तो ज्वाइन करने के बाद। आप डिटेल में एडवर्टीजमेंट आप लोगों को समझा देते हैं एक बार, यही था डिटेल में भी कुछ ऐसा ही बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, योग्यता मैंने बताई दी आप लोगों को। और ये देखिए, final selected candidate should provide permanent registration from Bihar nursing council, ठीक है, Patna within three months joining of C H O. तो अन्य स्टेट के भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं और आप लोगों को ज्वाइनिंग के तीन माह पश्चात तक आप लोगों को ये सर्टिफिकेट है जो रजिस्ट्रेशन है बिहार नर्सिंग काउंसिल का वो देना होगा, ठीक है दोस्तों। और इसमें सी सी एच वाले ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Candidate should have permanent registration for Indian nursing council and state nursing council at the time of the applicant. यानी कि अगर अब आप राजस्थान से हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सी एच ओ की ज्वाइनिंग के तीन महीने के अंदर अंदर आप लोगों को जो इसमें जो सेट जो बिहार नर्सिंग काउंसिल का वो देना पड़ेगा, ठीक है। एज वगैरह हमने बताई दी आप लोगों को, जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताया गया है, वो जॉब आप जानते ही हो किस तरीके का इसमें वर्क है, ठीक है। और ये डॉक्यूमेंट आप लोगों को रिक्वायरमेंट होगी, ठीक है। तो इसका फॉर्म अप्लाई किया जा सकता है, आप लोग भर सकते हैं इसका फॉर्म। और इसमें सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो देखिए, देख लीजिए आप लोग। ये देखिए सिलेक्शन किस बेस पे किया जाएगा, इम्पोर्टेंट नोट। और उसके बाद देखिए मैक्सिमम एज जॉब अपॉर्चुनिटी, सिलेक्शन का जो प्रोसेस है देखिए आप लोग को सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट, यहाँ पर देखिएगा दोस्तों ये line, final short listing will be based on academic score obtained in BSc nursing, post BSc nursing, GNM and availability of vacancy as per reservation roster, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या है, आप लोगों का जो सिलेक्शन है वो प्रतिशत बेस पे किया जाएगा, ठीक है, एकेडमिक स्कोर पर किया जाएगा, इसमें पेपर आप लोगों का नहीं होगा। ये अच्छी बात है। इसी तरीके से यूपी सी एच ओ में भी पेपर नहीं हो रहा परसेंटेज बेस पे, और इसमें भी परसेंटेज बेस पर ये सी एच ओ की भर्ती की जा रही है। और अब सी सी एच जो है दोस्तों वो लगभग स्टेट में अनिवार्य कर दिया गया है और ये पेपर भी नहीं करवा रहे हैं। इस तरीके का यहाँ पर दो स्टेट्स की वैकेंसी आप लोगों ने देख ली है, यूपी सी एच ओ के फॉर्म जिनकी शायद कल लास्ट डेट है तेरह फरवरी, और ये जो है इसकी है तीन मार्च।
बिहार वाले की चालीस चार हज़ार पचास इसमें टोटल वैकेंसी है। अन्य स्टेट के भर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप राजस्थान से हैं, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली कहीं से भी हैं, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपको ज्वाइनिंग के तीन महीने के अंदर अंदर जो है वहाँ की नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और वो देना होगा। परसेंटेज बेस की वैकेंसी है, पेपर इसमें नहीं होगा। चालीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी, डेढ़ लाख रुपए का बॉन्ड है अगर आप अट्ठारह महीने से पहले इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। अन्य स्टेट के जो कैंडिडेट हैं वो जनरल कैटेगरी में काउंट किए जाएंगे और जनरल कैटेगरी का जो फीस है पाँच सौ रुपया इसमें आप लोगों को देना होगा, जो परीक्षा की फ़ीस है, फॉर्म की जो फ़ीस है वो। ये दोनों की दोनों जो पीडीएफ फाइल है नोटिफिकेशन की, ये आप लोगों को टेलीग्राम पर उपलब्ध हैं, वहाँ मिल जाएंगे, आप लोग सर्च कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आप लोगों को दे रहा हूँ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।